हेलो व्यूर्स वेलकम तो मैं चैनल आज हम करेंगे एक्सराइज वन पॉइंट वन का कोशन नूमबर टेन कोशन सेज अवोटर टेंग के स्टेप इंसाइड एट अमंगे सेटिंग ऑन दी टॉप मॉस्टेप दैट इस अफॉर्स स्टेप दा वोटर लेवल इस एड दी लेते हैं एक रे बना लेते हैं नूमबर रे और हमें क्या बोला गया कि वह फॉर्स स्टेप पर बैठा है और नाइन स्टेप से हैं पूर पर्ड़वल हमारा कौन से स्टेप नेच जल जाते ना दीजेंग कम्त दो स्टेप उपर आujęजाता है in how many jumps will he reach the water level water level हमारा कौन से step पे है 9th step पे तो मदला वो 9th step पे कब पहुँचेगा कितने jumps में पहुँचेगा और वो बैठा यहाँ पे है first jump मारेगा 3 jumps 3 steps down 4 पे पहुँच गया 3 steps down फिर second jump मारेगा तो 2 steps up right second पे पहुँच गया फिर 3 steps down first jump, second jump third jump मारेगा तो 3 steps down right 1, 2, 3 फिर जब मारेगा तो 2 step up फिर 3 से जब मारेगा 3 step down फिर 2 step up फिर 4 से जब मारेगा 3 step down 2 steps up 5 से जब मारेगा 3 steps down 3 steps down 2 steps up 6 से जब मारेगा तो वो 9 step पहुँच गया लिख के करते हैं देखो jump 1 में वो जब मारेगा तो पहुचा 1 प्लेस 3 फिर फिर जब 2 में जो पहुचा हो 4 माइनस 2 2 पहुच गया फिर 3 ऐसी करेंगे 2 प्लेस 3 5 5 माइनस 2 3 3 प्लेस 3 6 6 माइनस 2 4 ऐसी करते हैं 4 प्लेस 3 7 7 माइनस 2 5 5 प्लेस 3 8 8 माइनस 2 6 6 प्लेस 3 9 तो कौन सी जब में पहुचा हो देखते हैं जब 1 जब 2 जब 3 जब 4 5 6 आगे दिखते हैं जब 7 8 9 10 एड़ 11 कितनी जब्स में पहुचेगा वो 11 जब्स में पहुचेगा तो इदे लिखते हैं इन 11 जब्स मंकी रीचेट दी वोटर लेवल इकोश्यां चाहे आप द्वारा रीवाइंट करके देखना बट करना जरूर क्योंकि ये पेपर में जरूर आएगा मंकी रीचेट वोटर लेवल चलो नेक्स पार्ट करते हैं इसका नेक्स पार्ट परते हैं पानी बीने के बाद उसे अपने लेवल पर पहुंचना है वापस आना है तो वो क्या करता है चार स्टेप आप करता हैं फिर दो स्टेप डाउन हर मूझ पे तो वो कितने स्टेप पे, टौप स्टेप पे महुंचेगा मनलब टौप स्टेप पे मनलब फर्स पे पे महुंचेगा ऐसी नंबर रे बनाते हैं वन, टू, ट्री, पूर, फाइफ, सेच, सेवन 8, 9 अब वो क्या कर रहा है, 4 step अब जा रहा है, तो 1st 2nd, 3rd 4, 5 पे फिर 2 step down जाता है तो 7 पे 7 से फिर 4 step up 3 पे 3 से 2 step down 5 पे 5 से 4 step up 5 सिधा 1 पे तो पूच रहे हैं, कितने jumps में वो उपर गया तो चलो देखते हैं 9 minus 4 5 5 plus 2 7 7 minus 4 3 3 plus 2 5 5 minus 4 5 minus 4 1 देखते हैं, कितने jumps हुई? Jump 1 Jump 2 Jump 3 Add Jump 4 Total jumps कितने हुई हैं, हमारी Jump 5 In 5 jumps Monkey will reach at the top step यह बहुत इजी कोश्य हैं, बस एक बर ध्यान से दो बार वीडियो देखना हैं, बट समझ आ जानी ची आपको यह पेपर में जरूर आएगा, monkey will reach at the top step चलो, नेक्स वीडियो देखते हैं, नेक्स पार्ट करते हैं, मतलो If the number of steps moved down is represented by negative integers and the number of steps moved up by positive integers Represent these moves in part 1 and 2 by completing the following जाते देखो हमें दे रखाया ए पार्ट में कि minus 3 plus 2 minus dash equals to minus 8 हमें मतलब की, देखो हमें क्या दे रखाया, अगर move down हो रहे हैं तो negative integers जैसे, इसमें total थो हमें बता चल रहा है कि हमें नीचे की दरफ गए हैं, क्योंकि हमें minus 8 दे रखाया है तो अब चलो, solve करते हैं किस पे हमारा, किस step पे हमारा answer आएगा, minus 8 इधर ही लिख देते हैं देखो, minus 3 plus 2 equals to minus 1 एक बार minus हो रहा है, एक बार plus sorry guys हमने answer question पूरा नहीं पड़ा, हमने यह नहीं करना, बस बताना है कि कौन सी digit देखो, आगे यह हमने statement पढ़ ली इन 8, the sum minus 8 represents going down by 8 steps minus 8 हमें तो बता रहा है कि हम नीचे की दरफ जा रहे है, 8 steps so what will the sum 8 in B represent, तो 8 क्या है बताएगा, बस हमें यह यह बताना था तो sum 8 in B will represent, sum 8 in B part represents going upwards, going 8 step upwards upwards, ठीक है गाईज, पूरा यह सोल नहीं करना going down, going up by 8 steps भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं going up by 8 steps thank you for watching the video guys, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें कोई doubt हो तो comment box में पूछें और प्लीज सब्सक्राइब दी चैनल और यह वाला पाट धंग से कर ले ना, प्लीज, thank you for watching it